Hello everyone, welcome back to my channel triple seven soul tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं आप सभी के लिए रीडिंग कर रही हूँ, टॉपिक है, मैं आप दोनों की true feelings क्या है एक दूसरे के लिए ये पता करूंगी, ठीक है। आपके दिल में आपके पार्टनर को लेके क्या फीलिंग्स हैं, आपके पार्टनर के दिल में आपको क्या लेकर फीलिंग्स हैं, true feelings पता करेंगे और मैसेजेस भी पता करेंगे आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए। ओके, स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है। लेकिन शुरू करने से पहले गाइस मैं बता दूं, हमेशा की तरह ये जनरल रीडिंग है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और ये रीडिंग timeless है, तो जब भी आप यहाँ तक पहुंचे आप देख सकते हैं आराम से। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपकी फीलिंग्स पता लगा लेते हैं आपके पार्टनर के लिए क्या है। ओ वाओ, कमिटमेंट, पहला ही कार्ड कमिटमेंट है। The gardener, hmm, distorted masculine, okay, and love. Oh wow, beautiful energy. आपकी ये फीलिंग्स आई हैं, आप क्या सोच रहे हो अपने पार्टनर के लिए, ठीक है। अब, अब आपके पार्टनर के कार्ड्स देख लेते हैं, उनकी क्या true feelings हैं आपके लिए। वाओ, लाइफ पर्पस, कमिटमेंट के नीचे ही लाइफ पर्पस का कार्ड है। We have intimacy, maturity, maturity के बाद है boundaries. We have emotional freedom from the bottom the deck. Okay, हाँ जी, तो गाइस यहाँ पर आपकी जो फीलिंग्स हैं देखो बहुत ही क्लियर है, आपकी इंट्यूशन से मैच करेगी आपकी एनर्जी, तो ही मानना इसको, ठीक है। पहली बात है, आपको लगता है कि ये कनेक्शन बिल्कुल डेस्टाइन है और आपको ये भी पता है कि अभी आपके पार्टनर डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन की एनर्जी में है और ये बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आप इस पर्सन के लिए प्रार्थना भी करते हो कि अब अपनी लाइफ में सक्सेसफुल हो जाए, और आपको पता है कि इस पर्सन के दिल में ढेरों सारा प्यार है आपके लिए, वो बहुत रिस्पेक्ट करते हैं आपकी, बहुत प्यार करते हैं आपसे, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पर क्लियर है। इवन ये डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन की एनर्जी में है, फिर भी इतने बुरे टाइम में, इतने वर्स्ट टाइम में भी ये आपके बारे में सोचते हैं, आपके बारे में फील करते हैं। ये चीज़ आप समझ पाते हैं, ठीक है, सोल लेवल पर। और आपको पता है कि आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा अपना इनर वर्क, अपनी हीलिंग में बिजी हैं, इसीलिए शायद ये कमिटमेंट नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको पता है कि ये ट्रू लव है, ये डिवाइन लव है आप दोनों के बीच में, और ये अनकंडीशनल लव है, एटर्नल लव है, ठीक है। आपको ऐसी वाइब्स आती हैं अपने पार्टनर से।
आपके पार्टनर भी देखो आपके साथ अपना एक लाइफ पर्पस समझ रहे हैं। इसको कहीं ना कहीं ये फीलिंग आती है कि आप, आपसे मिलने के बाद इसकी लाइफ में मैच्योरिटी आ रही है, ये अपनी लाइफ में चेंज हो रहे हैं, इसकी लाइफ में ये राइट डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं। भले ही इसने हेल्दी बाउंड्रीज बना ली है इस कनेक्शन के बीच में, ठीक है, लेकिन ये फिर भी आपके साथ एक इंटीमेट कनेक्शन फील करते हैं। ये पर्सन आपको भूल नहीं पाते हैं, ये एक इंटीमेट कनेक्शन आपके साथ फील करते हैं, अनकंडीशनल बॉन्ड आपके साथ फील करते हैं। हो सकता है कि इसने बाउंड्रीज इसीलिए बनाई है कि ये पर्सन इनफ मेच्योर नहीं है, लेकिन जैसे ही अपने टास्क टा, टास्क कंप्लीट कर लेते हैं ये फ़ौरन आपके पास आ जाएंगे। इसको इस इस बात के बारे में पूरा पूरा पता है। और एक चीज़ इसको और बहुत अच्छे से पता है, जब भी ये आपके पास आएंगे, चाहे ये लेट आ रहे हैं या कैसे भी आ रहे हैं, आप इसको एक्सेप्ट कर लोगे, क्योंकि ये इंटीमेट कनेक्शन है, ये बहुत ही डीप कनेक्शन है, ट्रू कनेक्शन है, ठीक है। ऐसा मैं यहाँ पर क्लियर देख पा रही हूँ। तो यानी कि अगर आप दोनों अभी सेपरेशन में भी हो, आप दोनों को एक दूसरे की क्या फीलिंग्स हैं, क्या सिचुएशन है, एग्जैक्ट पता है, और आप दोनों ही एक दूसरे के लिए मैनिफेस्ट कर रहे हो, एक दूसरे के लिए प्रार्थना कर रहे हो। आपको पता है कि मेरे पार्टनर के दिल में बहुत प्यार है और आपके पार्टनर को पता है कि आप इसको कभी भी किसी भी मोड़ पर इसको अपनाने के लिए तैयार हैं, ठीक है। ये चीज़ें मैं यहाँ पर क्लियर देख पा रही हूँ। लेट्स सी अभी टैरो से क्या आता है। एक एक कार्ड का हम क्लैरिफिकेशन ले लेते हैं। यहाँ से क्या आएगा आपके लिए, let's see. Six of wands. आपको बिल्कुल इस बात की क्लैरिटी है, इस बात पर श्योरिटी है कि ये कमिटमेंट आपके पर्सन आपको देकर ही रहेंगे और आप बहुत पॉजिटिव हो इस चीज़ के लिए। क्लियर है यहाँ पर, आपकी true feelings हैं ये। आपको बिल्कुल आपकी सोल कहती है कि यस ये चीज़ होगी, और आपको ये भी पता है कि आपके पार्टनर सक्सेस भी हासिल कर लेंगे और फ्री होकर आपके पास आएंगे ही आएंगे। ये चीज़ यहाँ पर क्लियर है, यस। और ये अपनी लाइफ में इनफ रिकॉग्निशन और एप्रिसिएशन भी हासिल करेंगे। आप इस चीज़ के लिए प्रार्थना भी कर रहे हो, ये चीज़ भी मैं दिख रही हूँ, देख देख पा रही हूँ यहाँ पर, ठीक है। King of queen of pentacles. Yes guys, यहाँ पर देखो आपकी एनर्जी आ रही है और बिल्कुल आप यही सोच रहे हो, आप बहुत ऑप्टिमिस्टिक हो इस कनेक्शन को लेकर, इस पार्टनर को लेकर। आपको पता है कि ये पार्टनर अपनी लाइफ में एप्रिसिएशन, रिकॉग्निशन सब कुछ हासिल कर लेंगे। इनफ इनके पास मनी होगी आपको सपोर्ट करने के लिए, फ्रीडम होगी और सक्सेस मिलेगा इस कनेक्शन को। आपको टोटली यही फीलिंग है, आपकी true feelings जो आप अपने पार्टनर तक भेजने की भी कोशिश कर रहे हो, मैनिफेस्ट भी कर रहे हो, इसी इसी के बिहाफ पर आप ये सब कुछ कर रहे हो, क्योंकि आपको पता है कि इस कनेक्शन का जो रिजल्ट है वो पॉजिटिव ही है।
बाउंड्रीज इसने इसलिए लगाई है, इस इस पर्सन ने इसीलिए बनाई है यहाँ पर, क्योंकि आ, इस पर्सन की लाइफ में अभी बहुत सारे ऐसे कार्मिक लोग हैं जो उसको परेशान करते हैं। अभी भी ऐसे लोगों के साथ ये डील कर रहे हैं जहाँ पर लड़ाई झगड़े मसले बहुत हो रहे हैं, ठीक है। इसीलिए इसने बाउंड्रीज बना दी है। ये चाहते नहीं हैं कि आपको इस टाइम अपनी लाइफ में लेकर आए जब ये खुद इस सिचुएशन में है, लड़ाई झगड़े फ्रस्ट्रेशन आर्ग्यूमेंट्स, ये चाहते नहीं है कि इस लाइफ का पार्ट बनाए आपको, इसलिए इसने बाउंड्रीज बनाई है। गाइस इसकी इंटेंशन बुरी नहीं है। और देख लेते हैं। यस, इस कनेक्शन से दूर जाकर ये कभी खुश नहीं हुआ है पर्सन। ये रातों को रोता है, परेशान होता है, आपको याद करता है, इस इंटीमेट कनेक्शन को फील करता है और फिर मैनिफेस्ट भी करते हैं ये पर्सन। क्लियर है यहाँ पर। इसको लगता है कि आप दोनों का लाइफ पर्पस ही आपको मिलाएगा, कहीं ना कहीं किसी ना किसी मोड़ पर आप मिलोगे। सपोज दैट हो सकता है कि आप एक ही ऑफिस में जॉब करने लगो, हो सकता है किसी यूनिवर्सिटी में मिलो, हो सकता है ट्रैवलिंग के टाइम पर मिलो, लेकिन यस आपका लाइफ पर्पस ही आप दोनों को किसी ना किसी मोड़ पर मिलाएगा। ये है इस पर्सन की फीलिंग्स। एंड यस, uh, इसको लगता है डिवाइन इस कनेक्शन के साथ हैं, आप दोनों के साथ हैं और इस कनेक्शन का आउटकम आउटकम जो भी है वो बहुत ही अच्छा होने वाला है, आप दोनों एक होंगे। इस तरह की ही फीलिंग आपके पर्सन फील कर रहे हैं यहाँ पर। आपके लिए बहुत ज़्यादा ग्रैटिट्यूड भी है, ठीक है। एक बार यहाँ से देख लेते हैं कौन से हाउस से कार्ड आने वाला है आपके लिए। Let's see, wait a second. Okay, आ गया है। ओ माय गॉड, ये कनेक्शन मैरिज तक जाएगा। आपकी जो इंट्यूशन है, जो गट फीलिंग्स है, जो भी कह रही है वो बिल्कुल सही कह रही है। यस, ये कनेक्शन मैरिज तक जाएगा, नो डाउट। ये कनेक्शन मैरिज तक जाएगा guys. I am so happy to see this card. ये कनेक्शन मैरिज तक जाएगा। <laughs> ओके, और इस पर्सन की एनर्जी जानते हैं आपके लिए, क्योंकि इस पर्सन के बारे में ही डीप वे में जानना इंपॉर्टेंट है। आर्कएंजल यूरियल बहुत सपोर्ट कर रहे हैं आप दोनों को इस कनेक्शन में आगे बढ़ने के लिए। और इन डिसीजन हो सकता है अभी आप डिसाइड नहीं कर पा रहे, हो सकता है अभी चीजें नहीं दिख रही है, लेकिन गाइज ये पर्सन बहुत सोचते हैं आपको लेकर, आपको याद करते हैं, आपको मिस करते हैं, आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं। इवन ये डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन की एनर्जी में है, फिर भी ये पर्सन प्यार करते हैं आपसे, आपके बारे में सोचते हैं। विक्ट्री तो मिलनी है इस कनेक्शन को, नो डाउट विक्ट्री आ रही है इस कनेक्शन के पास बहुत जल्द। ज़्यादा वेट नहीं करना है, because door to personal healing and happiness, ये ये दरवाज़ा खुल चुका है, डिवाइन आपको हील करने के लिए दरवाज़ा खोल दिया है, ठीक है। अबंडेंस आएगा आपके पास। ये यिन एंड यांग कनेक्शन की एनर्जी आ गई है यहाँ पर। यस, कमिटमेंट है, यिन एंड यांग है। और बिल्कुल गाइज अब मैं बता रही हूँ क्लियर कि यस ये कनेक्शन मैरिज तक जाएगा।
किसी ना किसी मोड़ पर आपका मिलना लिखा है और ये कनेक्शन मैरिज तक जाएगा। ट्रस्ट कीजिए इस बात पर और मैनिफेस्ट करते रहिए। ओके, ये कनेक्शन मैरिज तक जाएगा, ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, इस कनेक्शन को विक्ट्री मिलेगी। यही आप दोनों की इंट्यूशन और गट फीलिंग कहती है, आपकी Will Power कहती है यही बात, ठीक है, कि ये कनेक्शन आपका मैरिज में कन्वर्ट होकर ही रहेगा। लेट्स सी कोई मैसेज अगर आपके पार्टनर आपको देना चाहें तो वो क्या हो सकता है, देख लेते हैं। ऑब्स्टिकल है अभी, चैलेंजेस हैं अभी, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है। नंबर फाइव आया यहाँ पर, चैलेंजिंग नंबर है, ठीक है, लेकिन जजमेंट तक वेट करना पड़ सकता है। जजमेंट के लिए मैनिफेस्ट करते रहिए आराम से, ठीक है। और मेडिटेशन करने भी, मतलब मेडिटेशन भी करना पड़ सकता है आगे चलकर, तो ये भी बात कह रहे हैं आपके पार्टनर, मेडिटेशन भी करना पड़ सकता है इन ऑब्स्टिकल्स को ख़त्म करने के लिए, अप्रोच लगानी पड़ सकती है जजमेंट लेने के लिए, ये न्यू साइकिल शुरू कराने के लिए अपनी लाइफ में। तो आपके पार्टनर यहाँ पर ओवरऑल आपको मैसेज दे रहे हैं कि आपको प्रिपेयर रहना है फ्यूचर में, जो भी अभी करंट चैलेंज है या फिर, या फिर फ्यूचर में अगर कोई चैलेंज आ जाएगा तो उसके लिए प्रिपेयर रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है आगे जाके मेडिटेशन करना पड़े, बहुत ज़्यादा हाई लेवल तक एफर्मेशंस बोलने पड़े, तो वो आपको यहाँ पर बता रहे हैं कि आगे क्या करना हो सकता है, ठीक है। तो एक तरीके से वो आपको गाइड ही कर रहे हैं, सपोर्ट ही कर रहे हैं और आपके पार्टनर की true feelings बहुत अच्छी है आपको लेकर, ठीक है। ये रिश्ता बिल्कुल मैरिज में कन्वर्ट होगा, डोंट वरी, जितना हो सके मैनिफेस्ट करते रहिए इसी के लिए। Okay guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।